नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी अपने pf का पेंशन का पूरा पैसा निकालना चाहते हैं ना, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है। जी हाँ, यकीन मानिए ये एक वीडियो ही आप लोगों के लिए काफ़ी होने वाली है अपने पेंशन का पूरा पैसा निकालने के लिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप सभी pf मेंबर्स को pf के पेंशन का पूरा पैसा निकालने के 2025 के सबसे नए और आसान तरीके के बारे में बताने वाला हूँ। मतलब कि pf pension का पूरा पैसा निकालने के बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस के बारे में बताने वाला हूं। तो चलिए फटाफट शुरू कर देते हैं आज की इस वीडियो को।
तो इस वक्त आप सभी pf मेंबर्स देख सकते हैं कि हम लोग epfo यानी pf की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। वेबसाइट का जो लिंक है वो आप लोग को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप डायरेक्टली यहाँ पर आ जाओगे। अब बिल्कुल कान खोलकर ध्यान से सुनना कि आप सभी pf मेंबर्स को करना क्या है। करना यह है कि भाई यहाँ पर आपको अपना uan नंबर डालना है। मैं आपको निशान लगा के अच्छे से बताता हूँ। यहाँ पर आपको अपना uan नंबर डालना है, यहाँ पर पासवर्ड डालना है और ये जो कैप्चा आ रहा है ना, इसे यहाँ पर फिल करके सिंपली साइन इन के बटन पर क्लिक कर देना है। अब एक बात का ध्यान रहे कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी पूरा का पूरा काम कर सकते हो। मैं लैपटॉप से इसलिए करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको सब कुछ बिल्कुल अच्छे से समझ आ जाए, ठीक है ना। मोबाइल फ़ोन से पूरा का पूरा काम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ पर अपनी सारी की सारी डिटेल्स फिल करता हूँ ताकि मैं आपको सब कुछ बिल्कुल अच्छे से समझा पाऊँ, पेंशन निकालने का पूरा तरीका बता पाऊँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पूरी की पूरी डिटेल्स मैंने यहाँ पर फिल कर दी है। अब हमें सिंपली यहाँ पर साइन इन के बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ पर साइन इन के बटन पे क्लिक करता हूँ ताकि मैं आपको सब कुछ बिल्कुल अच्छे से समझा पाऊँ, ठीक है। अब देखिए जैसे ही मैंने यहाँ पर साइन इन पे क्लिक किया तो यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग होगा। लोडिंग होते ही आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लॉगिन सेकंड फैक्टर ऑथेंटिकेशन खुल चुका है। सेकंड फैक्टर ऑथेंटिकेशन मतलब अभी ये epfo का नया अपडेट आया है जहां पर हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाता है, इस मोबाइल नंबर पर जो भी आपका रजिस्टर्ड है उस पर, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर सिंपली ओटीपी डालना है, उसके बाद यहाँ पर कैप्चा डालना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। चलिए फटाफट मैं यहाँ पर सारी डिटेल्स फिल कर देता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सारी की सारी डिटेल ओटीपी वगैरह मैंने यहाँ पर फिल कर दिया है और हम सिंपली यहाँ पर सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। चलिए मैं सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। सबमिट पे क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हो लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होते ही यहाँ पर हम सक्सेसफुली अपने pf के वेबसाइट पर पोर्टल पर लॉगिन हो चुके हैं। अब यहाँ पर एक अलर्ट आएगा, हमें सिंपली इस पर लेटर पे क्लिक कर देना है या कट कर देना है, ठीक है। ये अलर्ट आता है बस। अब देखिए लेटर पे क्लिक करते ही अब बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, बहुत से pf मेंबर्स की शिकायत रहती है कि सर हम अपने pf से ऑनलाइन पैसा निकालते हैं, पेंशन का या pf का फ़ोन से निकालते हैं, तो यहाँ पर ये पांच ऑप्शन आते ही नहीं है। मैं आपको जूम करके अच्छे से दिखाता हूँ। यहाँ वो लोग कहते हैं कि यहाँ पर ये पांच ऑप्शन फ़ोन से करते हुए आते ही नहीं है। तो मैं आपको बता दूं, आपको सिंपली फ़ोन को डेस्कटॉप मोड में डालना है और जिस तरीके से हम वीडियो देखते हैं ना लैंडस्केप मोड में, वैसे कर लेना, टेढ़ा कर लेना है। तो हमें करना क्या है, हमें यहाँ पर एक पांचवा ऑप्शन मिलेगा मैनेज का, ऑनलाइन सर्विसेज का, आप यहाँ पर देख सकते हो पांचवा ऑप्शन ऑनलाइन सर्विसेज का, हमें सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। चलो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हो दोबारा से हमारे सामने चार ऑप्शन आ जाते हैं। तो हमें सिंपली यहाँ पर क्लेम फॉर्म 31, 19, 10C, 10D पर क्लिक कर देना है। अभी मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल ध्यान से सुनना कि पेंशन का पैसा निकालने के लिए कौन सा आपको फॉर्म भरना है। तो हमें सिंपली इस पर क्लिक कर देना है फर्स्ट ऑप्शन पे। क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हो हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। और हमें करना क्या है, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ऊपर की तरफ अगर मैं लिखूँ तो यहाँ पर आप देखिए लिखा हुआ है कि online claim form 31, 19, 10C and 10D।
अब हमें यहाँ पर सिंपली एक ऑप्शन मिलेगा एंटर बैंक अकाउंट नंबर का। तो जिस भी बैंक की यहाँ पर मैनेज पे क्लिक करके दिखाता हूँ, केवाईसी हो रखी होगी, यानी जो बैंक अकाउंट जुड़ा होगा हमारे PF से, वो बैंक का अकाउंट नंबर हमें सिंपली यहाँ पर फिल कर देना है, यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक है। और ध्यान रहे जिसकी केवाईसी हुई है वही फिल करना। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर फिल करता हूँ, उसके बाद मिलता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो अकाउंट नंबर है मैंने फिल कर दिया है। अब हम सिंपली यहाँ पर वेरीफाई के बटन दिए हुए बटन पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। वेरीफाई पे क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हो सही अकाउंट नंबर भरा है, तो यहाँ पर येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा। हमें सिंपली इस अंडरटेकिंग को येस पे क्लिक कर देना है। येस पे क्लिक करते ही नीचे की तरफ हमारे सामने एक नया ऑप्शन आएगा प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम का। हमें सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पर वेरीफाइंग होगा, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। वेरीफाइंग होते ही आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, please choose claim form type, PF withdrawal, PF advance और pension withdrawal. यहाँ पर लिखा है कि कौन सा पैसा भरना है, कौन सा फॉर्म भरना है, वो चूज करिए। PF withdrawal का, PF एडवांस का, pension withdrawal का। तो हमें तो भैया pension withdrawal का भरना है, ठीक है ना। तो pension withdrawal का भरने के लिए कौन सा फॉर्म भरना है ये मैं आपको दिखाता हूँ। नीचे की तरफ आना है, हमारे सामने एक ऑप्शन आएगा I want to apply for, किस चीज़ के लिए अप्लाई करना है, पेंशन का पैसा निकालने के लिए इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, अब यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं PF मेंबर्स, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं ये वाले टेन सी स्कीम सर्टिफिकेट के बीच और only pension withdrawal form ten C के बीच। तो मैं आपको बता दूं, अगर आपकी सर्विस 9.5 ईयर से ज़्यादा है तो आपको स्कीम सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना है, और अगर आपकी सर्विस आप कह सकते हैं सात आठ महीने, चार पाँच महीने है, तो अगर आपको सिर्फ पेंशन निकालना है तो only pension withdrawal form number ten C पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करते ही आप देखिए नीचे की तरफ आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पर आप देखिए एम्प्लॉय एड्रेस का, आप PF मेंबर्स भैया कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पर एड्रेस कौन सा डालना है, जो आधार कार्ड पे है वो डालना है या कोई और एड्रेस डालना है। तो मैं एक चीज़ आपको बता दूं, ध्यान से समझ लीजिए, यहाँ पर आप कोई सा भी एड्रेस डालो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। तो यहाँ पर करना क्या है, हमें सिंपली अपना विलेज का नाम डालना है, यहाँ पोस्ट ऑफिस डालना है, यहाँ स्टेट, यहाँ डिस्ट्रिक्ट, यहाँ सिटी और यहाँ पिन कोड। तो चलिए मैं आपको समझाने के लिए एक बार अच्छे से फिल कर देता हूँ, ठीक है। आप लोग देख सकते हो जो डिटेल्स है मैंने यहाँ पर फिल कर दी है। अब हम सिंपली यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा upload scan copy of chequebook और पासबुक। अब यहाँ पर PF मेंबर्स कंफ्यूज होते हैं, बोलते हैं सर आपने तो पहले वीडियो बना के बताया था, अपडेट आया है कि यहाँ पर चेकबुक पासबुक डालने की जरूरत ही नहीं है। तो मैं आपको बता दूं भैया वो अपडेट सभी PF मेंबर्स के लिए नहीं आया है, कुछ चुनिंदा ऐसे PF मेंबर हैं जिनके PF में अपडेट नहीं आया है। तो हमें दिक्कत किस बात की, भैया हमारे पास पासबुक चेकबुक है तो हम डाल देंगे, डालने में क्या दिक्कत है, ऑप्शन आता है तो डाल देना है, नहीं ऑप्शन आता है तो भी अच्छी बात है, तो नहीं डालना। चलिए मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ सिंपली, ठीक है, मतलब कि अपनी चेकबुक या पासबुक फिल करता हूँ। और ध्यान रहे जो आप चेकबुक या पासबुक फिल करोगे उस पर नाम प्रिंट होना चाहिए, प्लस वो जेपीजी या फिर जेपीईजी होना चाहिए, प्लस 100 केबी मिनिमम और 500 केबी मैक्सिमम साइज होना चाहिए। अगर आपको साइज बनाना नहीं आता पासबुक का या किसी फोटो का तो कमेंट करना, एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। चलिए मैं यहाँ पर एक बार पासबुक अपलोड करता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने जो पासबुक है वो अपलोड सॉरी जो चेकबुक है वो अपलोड कर दिया। यहाँ पर व्यू पे क्लिक करके आप देख सकते हैं सही अपलोड हुई है नहीं। अब मेन चीज़ नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलेगा कंसेंट का, तो हमें सिंपली इस पर I agree पे क्लिक कर देना है। I agree पे क्लिक करते ही यहाँ पर दोबारा ऑप्शन आएगा गेट आधार ओटीपी का, हमें सिंपली गेट आधार ओटीपी पे क्लिक कर देना, जो भी आधार कार्ड में नंबर होगा उस पर ओटीपी आएगा।
गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ी ही देर में हमारे आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेज दिया गया है। वो ओटीपी हमें यहाँ पर फिल कर देना है। चलिए फटाफट मैं ओटीपी फिल करता हूँ, उसके बाद मिलता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो ओटीपी है वो मैंने फिल कर दिया है। अब मैं सिंपली यहाँ पर validate OTP and submit claim form पे क्लिक कर देता हूँ। चलिए यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हो यहाँ पर online claim request is submitting at portal हो रहा है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। चलिए मैं वेट कर लेता हूँ। अब आप देख सकते हैं लोडिंग पूरी होते ही हमारे सामने यहाँ पर नीचे लिखा आ चुका है OTP has been verified, e KYC updated and pension withdrawal claim form submitted successfully. तो कुछ इतना आसान है अपने pf में से पेंशन का पैसा निकालना। अब यहाँ पर देखिए, जैसे आप क्लिक here पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके की पीडीएफ ओपन होके आ जाएगी, जहां पर ये एक सबूत है कि भैया आपने पेंशन का पैसा या pf का पैसा भरा है। समझ आ गया आपको? तो अगर आप भी हमसे अपने pf का कोई काम करवाना चाहते हैं, हम pf की कंसल्टेंसी एजेंसी चलाते हैं जहां पर हम pf रिलेटेड सभी सर्विसेज देते हैं, तो कमेंट बॉक्स में, पिन कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा। कॉन्टैक्ट करिए, हम आपके pf का सारा काम कर देंगे, कोई सी Problem हो सॉल्व कर देंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।